इसी प्रकार से महाराज स्री के स्रिमुक से कथा प्रसंगों का निरंतर आनन लेने के लिए पुझिस्री के आधिकारिक यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें शिर हनमान जी प्रवेश्की बाहर आए ये तो समझ में आता है प्रणाम क्योंकि ये क्योंकि सुरसा जी को देवताओं ने भेजा है तो सरेष्ट भही न इसलिए हनमान जी ने कहा माई हो गया न जाओं अब माई का आश्रवास सुनिए राम काज सब करिह हो तुम बलबो दे मिला आशिश देई गई सो हरशे चले ओ है लूमान आप सब राम काज करेंगे शीलता हो सिरनमान जी की शीलता अरे खाने आईसी मारते एक थूसा नहीं यही तो शीलता इसी का तो परिक्षन था लंका में जाना है असरों के राजा के पास जाना है तो शीलता है क्या निकी हर जगह थूसे काम नहीं करता है सो शीलता भी वेवहर में होने चाहिए यह मूल है हमारी शीलता शालिंता ही हमको सेटक तो परदान में कर देती है मा परिक्षन ही करने आई थी कि इसका स्वभाव कैसा है तभी तो आशिरवाद मिला यह रामकाज सब करियो हो क्योंकि तुम बल बुद्धी अब बल बुद्धी के खजाना हो बल भी है देखिए बलवान विक्ति बुद्धिमान कम होते है शिरहनमान जी बलवान भी है और बुद्धिमान भी है अतुलित बल धामम और ग्यानी राम अग्रगन्यम बुद्धी भी है पहलवान लोगों कोनों काम में भीडाई देतने बुध्धी से सरीरे से काम सरेत नहीं बुध्धी की भी आवशकता है पहलवान बुध्धिमान का रथ क्या है कि बहुत जोरदार पहलवान मिला जोर्ण मिला तो ठीक नहीं आपको समरेड होगा मुझे किसी महात्मा से सुना हूँ जगत गुरु भगवान आदी शंकर अचारी ने का ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या जीव ब्रमही बना पर ऐसी सुना है क्या सत्य है तो महात्मा महापरुश्लों की बाते हैं कता प्रयाग राज में सुन रहे थे मैं तब प्रयाग में गुम गुम कता सुना करता था उन्तमे की बात है तो पुझ्य एक मात्मा थे बड़ा विवाद रहा उने पर तो किसी ने कहा महाराच परिक्षण करेंगे कैसे परिक्षण करोगे तो एक मतवाला हाथी बांदिया गया दस दिन तक उसको फिर कहा ये योदि ब्रम और सत्य है जीव में भी वही है तो आप इसको समालिये मतवाला हाथी खोल दिया गया भगवान जगद्गुरु शंकर जो मत वाला हाती दोड़ा, तो भगवान आज शंकर पेड़ पर चड़ गए. तो भगवान शंकर आश्यातियंग॑ मिखै आप में ब्रह्म है तो उसी पेड़ पर कर चाड़ गए. आब ओ स्थाफितीयो ब्रह्म चाथ भी ब्रह्म बरबर प्रेम करना चाहिए. तो भगवान संकराचारने का देखो जिस ब्रह्म ने कहा ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या जीवो ब्रह्म ही बना पर उसी ब्रह्म ने कहा इस समय पेड़ बचड़ जाओ तो निप्टा देगा बुद्धी भी ज़रूरी है ग्या निनाम अग्रगन्यम अब मतवाला आती आएगा सामने आप लड़ेंगे तो क्या होगा दान पर उठाके दूई बार पठकेगा जैजे सिरकिष्न हो जाएगा बुद्धी इसलिए है श्री हनमान जी महराच का परिक्षन करने सुरुसाजी आई अगे ये श्री हनमान जी की आगे नहीं रहेगी जैसा जो मिलता है श्री हनमान जी उसके था तो वई साही वेवार कर देते है हनमान जी चले चले निसचरी एक सिंद महराई घहिमाया नबते कग देवर जीव जन तुझे गगन उडाई जल विलो के दिने परचाई गई छाह सक सोनन उडाई एहे दिसदा गड़न चरखाई राहू की माई है सिंग का अब एक मूल बात यहां देखिएगा हनमान जी उड़े कम से कम साथ घंटा लगा होगा समुद्र पार करने में लगा होगा न अब बोलो हाना तो कुछ करो यार नहीं मनो जवम जैसे साड़े थात बज़े आप लोग घर की रसोई ग्री में माता लोग पहुंच जाती है यहीं बैठे बैठे चलके क्या बनाना है पहुंचे पनमान जी यहां इतना भी समय नहीं लगता मनो जवम जितना मन को यहां से अयोध्या जी पहुंचने में लगा आपको पंडल से घर पहुंचने में जितना समय लगता है मन से उतने में शिरहनमान जी पहुंच गए कहां लंका मनो जबम मन के वेक से हनुमान जी गय उड के नहीं गय सरूप यहां रहा यह तो कथा है प्रवंद है बाबा का हनुमान जी कहीं भी जाते हैं जब संजीवनी लेने गए थे तो क्या रात भर लगा था क्या लंका कहां दक्षेन कहां उत्तर हनमान जी चले और पहुंचे सुरियोदो नहीं भाया क्यों अब सुरिय भगवान हनमान जी के गुरू महराज है तो चेला कहते का गुरू जी हम आई तब है यह तो गुरू जी का आफ़त करही है घंटा तो गुंटा देहाने कही ले चेला जब आई कही तो फिर आओ ले होई गया एक लीला दर्शन करिए क्या अद्बूत लीला लोग कहते है सुरिय भगवान को खा लिये थे इसलिए नहीं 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 इसा कुछ नहीं सुरिय भगवान उदित ही तब होंगे जब उनका समय होगा ना हनुमान जी ने रोका ना सुरिय भगवान रुके हनुमान जी को जाने आने में समय ही तना लगा कि रात बीते बीते हनुमान जी ने सब काम संबन करा दिया सुखेन को लाना बूटी ढूण के लाना का नम था का हो काल नेमी को थुथुरना साब उसी में सम्मिलित है बुटी पिलाना सुखे इनको वहां सुख से पहुँचाना ये साब वेवस्ता है तब तक सुर्य भगवान का आना ये सारा वेवार उसी में संपन्न हो गया सिश्य सद्गुरु को कहेगा ये सब दिमागी का सरत उसी के मध्य में सब काम हुआ सिर्हनमान जी सिंग्हिका को मारा पहुचे एक साइल उस पर चड़ गए मा का परश्ण है आपने तो कहा कोई भी आएगा तो ब्रहमान पट जाएगा बाबा बोले उमा नकचु कभी के अधिकाई आज तो प्रभू प्रताप जो काल ही खाएए काल को भी ग्रास बना से अनमान जी चड़ गए परवत पर अओ लंका को देखे कैसी स्वभाय लंका की कनक कोट विचेत्र मन कृत सुन्दराय तर्मागरा चवहट हट सुगट बेर चार पुरबहों के दिवरा गज बाज खर चर निकर पद चर रफ बरोटनि जोगनि बहो रूपनित चर जूत अतिवर सेन भरलत नही बरे बन बाग वुप बन भार्तिकासर पूप बापिर शोभई नरनाग सुर गंधर बकन्या रूप मुनिमन भोवर कवमाल देह विशाल सैल समान अतिवर जई नाना तखार न भिरई बाउप दिजे गई कन कर जई घर्जत नभठ दो देह कर जगर जई नगर जबिके आठरिकासर पूप देह इहिलाग तुल सीदा से इनकी कथा खचुएक है कनी एह लाग तुलसी राजरिव की गथा कचुए कैखे जगो बीर सरती रत सरी रही जागी गती पैही सरी दुनिया में जहां जहां सवंदर ये था रामण ने सब एकत्र कर रखा है कैसा सवंदर ओह नरनाग सुरगंधर्व कन्या इतना रूप मुनी मन मुहित उनका सुरूप मुनियों के भी मन को मुहित कर लेता है भगवत किर्पा अनभव करें गया तो ये मन कहीं अजूराएगा नहीं लपटाएगा नहीं हमारे मनुजी महराज ने ब्रह्मचरिय सिद्धांद सरग में बड़ी अच्छी बात कहीं ब्रह्मचारी कौन अपनी एक अरधांगनी एक अरधांगनी अपनी धर्म पत्नी के साथ भी अशवच काल को छोड़ कर जो ग्रहस्त सुख को प्राप्त करता हुआ जीवन जीता है वह ग्रहस्त होता हुआ भी ब्रह्मचारिय है यह मनुजी महराज ने का आपने पढ़ा था मिष्णों सुमरण है ना कुना में पढ़ा गया था वर्मचारिय है और यह जो वर्मचारिय वरत है यह यहीं नहीं सरवत कल्याण करता है मंगल करता है जान गए करूँ कथा में मौज की छूट नहीं कथा में चाहे जिसकी छूट नहीं आहां नारायन है इसी तरह सुनते रहिए चैनल को सब्सक्राइब करिए बिल आइकन को दबा दीजिए और पुने अर्जन के लिए अपनों में सेयर करिए नहीं – पुने को अ झाल